कैसे हैं आप सभी मैं नेहा दमाया चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज की वीडियो में आपको हेमालियान और्गेनिक ब्रांड के और्गेनिक विटमिन B12 कैप्सूल के बारे में रिव्यू दूँगी इसके बारे में बताऊंगी कि ये कैप्सूल आपके बोड़ी को आपकी शरीद को किस तरी किसी फायदा देता है डिटेल में गईज आज अपने इसका रिव्यू करेंगे बेनिफिट, साइट इफेक्ट, यूज़, प्राइज और डोज, इन सर्ब के बारे में तो गईज अगर आप अपनी सरी के इम्मुनिटी को बढ़ाना चाहते हैं, अपने मूड को बूस्ट करना चाहते हैं, एनरजी लेवल को बढ़ाना चाहते हैं या फिर गईज आप अपनी बोडी के अंदर कैल्शियम और फोस्पोरस की कमी को पूरा करना चाहते हैं, हड्डियों को मजबूत बनाया रखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा अमेजिंग और इंपोरेंट होने वाली है तो पूरी वीडियो को देखना न भूलें, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर प्रेस कर दें, जिससे जो भी हम वीडियो दालते हैं, उनका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंसता रहे तो चलिए गईज बना टामी विशक आम कर लेते हैं, इस कैपसुल के बारे में जो के आपके शरी की ठकान को दूर करने में मदद करता है, आपके मूर को फ्रेस्च बनाने में मदद करता है तो guys आपने इस brand के बारे में तो सुनाई होगा Himalayan Organic brand जो कि बहुत ही जाना माना brand है market में आपको इसके काफी सारे product मिल जाएंगे तो guys vitamin B12 अपने body के लिए बहुत ही जादा जरूरी होती है बहुत ही जादा आवशक होती है जो के guys अपने सरी के immunity को बढ़ाती है हड्डिको की कमजोरी को दूर करती है और भी guys इसके बहुत ही जादा benefit होते है और ये जो product है guys जो capsule है इसकी packaging के अंदर 120 vegetarian capsule present है जिसका प्राइज है 449 रुपे काफी affordable है guys इस टाइम ओफर चल रहा है इसलिए सस्ता मिल गया है नहीं तो वैसे तो इसका प्राइज बहुत ही जादा महेंगा आता है तो guys ये जो औसदी है ये जो capsule है वो आपके सरी के energy level को बढ़ाता है आपके थकान कमजोरी को दूर करता है हड्डियों को मजबूत बनाय रखने में मदद करता है इसके अंदर जो active ingredient present है जो between B12 तो guys वैसे भी अपने बोड़ी के लिए बहुत ही जादा अच्छी मानी जाती है और और भी guys इसके अंदर काफी सारी ingredient है जैसके wheatgrass powder है moringa leaves powder है इस टेविया leaf powder है और आवला powder ग्रीन आवला powder इसके अंदर प्रेजेंट है wheat root powder इसके अंदर प्रेजेंट है जो के आपकी थकान कमजोरी को दूर करता है यह capsule गैज 500 mg का है जो इसको अगर डेली नेमित रूप से इसका इस्तिमाल करते हैं तो आपकी जो थकान कमजोरी है वो पूरी तरीके से दूर हो जाएगी नेमित रूप से आपको इस Capsules के इस्तिमाल करना होगा तो आपको दो Capsules लेने हैं या आप गुंगने पानी के साथ इसका इस्तिमाल कर सकते हैं या फिर एक वार आप डॉक्टर से कंसल्ट करने कि कि आपको किस तरीके से लेना है किसतरी किसे नहीं लेना, क्योंकि guys हर किसी की body की इंगल मेडिकल कसी को फायदा देती है, तो किसी को नुकसान भी कर सकती है इसलिए guys डॉक्टर की सलाके хват कि इसके इस्तिमाल न करें ना ही इसको खुराँ से ज़ाद मात्रा में ले अगर आप पहले से कोई अन्य सप्लीमेंट ले रहे हो, विटमिन B12 का, या फिर आप कोई और दवा का इस्तिमाल कर रहे हो, या फिर आप किसी बीमारी से ग्रसित हो, तो इसी इस्तिमाल में लेने से पहले डॉक्टर से चुरूर करें और इसका सेवन खुराक से जादा मातरा इसके अंदर गोड़ पाए जाते हैं जो के आपकी स्किन को भी ग्लोइंग बनाने में मदद करते हैं जैसके आपकी स्किन बहुत ज्यादा डल है या फिर अनिवन दिखाई दे रही है तो गईज अगर आप नेमे तुरुक से कैप्सुल का इस्तिमाल करते हैं तो आपकी जो तुच्छा है वो ग्लोइंग बनेगी आपकी तुच्छा एकदम निखरी और खुबसूरत दिखाई देने लगेगी और गैने को नेच्रल प्रोड़क्ट है जो काफी सेफ भी है इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी हामफल केमिकल नहीं है जो आपको कोई नुक्सान पोहुचा है बलकि आपकी तुच्छा को गलोइंग बनाता है सरी की मोनिते को बढाता है . हट्डियों की कमजड़ी को दूर करताहे पर याद रखेंगाऩ जॉक्तर की सला केविनास कसी अबन आपको नहीं करना और गैस आगर आप आपकी जो mental की clarity है उसे restore करता है mental clarity को restore करने में मदद करता है safe है effective है तो आप इसका इस्तेमाल जरूर करें पर याद रखें गईस डॉक्टर की सला के वेना सेवन न करें और ना ही इसको खुराग से ज़्यादा मातरा में लेंग आज की वीडियो में बस आपको इतना ही बताना चाहूंगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए फ्रेंडों के साथ शेयर कीजिए subscribe कीजिए जिससे आपको हमारे नएने वीडियो के अपडेट मिलती रहे नएनी जानकारिया मिलती रहे और गैस बेल आइकन पर जरूर प्रेस कीजिए जिससे जो भी हम वीडियो डालते हैं टाइम टू टाइम आपके पास पहुंचती रहे और इस प्रजक्टिक रिगार्डिंग आपका confusion दूर होता रहे फिर भी गैस अगर आपको इस प्रजक्टिक रिगार्डिंग या किसी आज़र प्रजक्टिक की रिगार्डिंग कोई भी चानकारि जानी चाहिए हो ताप comment box में भी जाके comment कर सकते हैं हम आपके लिए हम इसा अब्लेबल रहेंगे आपकी सेहता जरूर करेंगे सो गईज हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद